जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है Seibei Classes में। आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 10th का राजनीति शास्त्र। ये चैप्टर नंबर 5 हो जाएगा, जिसका नाम है लोकतंत्र की चुनौतियाँ। इस चैप्टर से जितने भी वीवीआई क्वेश्चन बनते थे वो सारे वीवीआई क्वेश्चन को इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। पहला क्वेश्चन दिया गया है, लोकतंत्र जनता का, जनता के द्वारा तथा जनता के लिए शासन है, यह कथन किसने कहा था? तो यह कथन कहने वाले अब्राहम लिंकन है। ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नए विश्व सर्वेक्षण के आधार पर भारतवर्ष में, भारतवर्ष में मतदाताओं की संख्या है लगभग, तो कितना है? 71 करोड़ है। ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रवाद की भावना का एक कुपरिणाम है। तो क्षेत्रवाद की भावना का एक कुपरिणाम जो है अलगाववाद है। ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है। तो विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश भारत है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय लोकतंत्र के कितने अंग हैं? तो भारतीय लोकतंत्र के 3 अंग है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पुष्प कमल दहल प्रचंड किस देश के माओवादी नेता हैं? तो किस देश के हैं? नेपाल के हैं। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, किस देश के राष्ट्रवादी नेता आंग सान सूकी को 15 वर्षों से नजरबंद कर रखा गया है? तो म्यांमार का है आंग सान सूकी, ठीक है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, म्यांमार। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित किस देश के समक्ष लोकतंत्र को माओवादियों की चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा नेपाल। अगला क्वेश्चन है, लोकतांत्रिक सुधार मुख्यतः करते हैं। तो लोकतांत्रिक सुधार राजनीतिक पार्टी करते हैं, यानी राजनीतिक दल। अगला क्वेश्चन है, जल संकट किस देश में लोकतांत्रिक चुनौतियों के रूप में उभरी? तो किस देश में लोकतांत्रिक चुनौतियों के रूप में उभरी? बोलीविया में जल संकट, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में कौन सा कारक लोकतंत्र की चुनौती है? तो कौन सा कारक लोकतंत्र की चुनौती है? जातिवाद जो है ये लोकतंत्र की चुनौती है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय लोकतंत्र की कमजोरियों को दूर करने का सबसे अच्छा उपाय है। तो सबसे अच्छा उपाय क्या है? सुधारात्मक कानूनों का निर्माण करना। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा है। तो लोकतंत्र के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा है जातिवाद एवं क्षेत्रवाद। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में किस देश की महिलाएँ आज भी मताधिकार से वंचित है? तो किस देश की महिलाएँ हैं? सऊदी अरब हो जाएगा। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रवाद की भावना का दुष्परिणाम होता है। तो क्षेत्रवाद की भावना का दुष्परिणाम होता है अलगाववाद। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र स्थापित करने वाला देश स्विट्जरलैंड में महिलाओं को मताधिकार मिला। तो महिलाओं को मताधिकार कब मिला? 1971 में स्विट्जरलैंड में मिला था। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र की सफलता निर्भर करती है। तो लोकतंत्र की सफलता किस पर निर्भर करती है? नागरिकों की विवेकपूर्ण सहभागिता पर लोकतंत्र की सफलता निर्भर करती है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में कौन सी चुनौतियों का लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था को सामना करना पड़ता है? तो कौन सी चुनौती का सामना करना पड़ता है? मौलिक आधार बनाने की चुनौती, मौलिक आधार अधिकारों के विस्तार की चुनौती, या फिर मौलिक अधिकारों को सशक्त बनाने की चुनौती। तो ये जो तीनों हैं ये तीनों सही हो जाएगा। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र में क्या नहीं होना चाहिए? तो लोकतंत्र में क्या नहीं होना चाहिए? बहुमत की तानाशाही और क्रूर शासन व्यवस्था, ये दोनों ही नहीं होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, अपने क्षेत्र को बढ़ावा देने के विचार को क्या कहते हैं? तो अपने क्षेत्र को बढ़ावा देने के विचार को क्या कहते हैं? क्षेत्रवाद। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नेपाल को लोकतंत्र के किस प्रकार की चुनौती का सामना करना पड़ रहा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा लोकतंत्र को मजबूत करने की चुनौती। ऑप्शन बी सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, अपनी जाति की सर्वोच्चता में विश्वास करने की विचारधारा को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जातिवाद कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, दुनिया के अधिकांश लोकतंत्रों को किस प्रकार की चुनौती का सामना करना पड़ रहा है? तो किस प्रकार की चुनौती को सामना करना पड़ रहा है? लोकतंत्र को मजबूत करने की चुनौती का सामना करना पड़ रहा है। अगला क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार क्या है? सूचना का अधिकार क्या है? तो सूचना का अधिकार जो है ऑप्शन डी सही हो जाएगा, बी और सी दोनों, यानी लोगों को जानकार बनाना, और सी जो है लोकतंत्र के रखवाले के तौर पर सक्रिय करना। ये डी जो है ऑप्शन डी सही हो जाएगा, यानी ये और ये दोनों सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लोकतांत्रिक नियंत्रण का क्या अर्थ है? तो लोकतांत्रिक नियंत्रण का क्या अर्थ है? कम से कम चीज़ें नियंत्रण से बाहर होना, कम से कम चीज़ें, कम से कम चीज़ें नियंत्रण से बाहर होना, ये सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हम चुनौतियों की चर्चा क्यों करते हैं? तो हम चुनौतियों की चर्चा क्यों करते हैं? उनका समाधान करने के लिए, ठीक है, उनका समाधान करने के लिए। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दुनिया के कितने भागों में लोकतांत्रिक शासन नहीं है? तो लगभग एक चौथाई भागों में जो है लोकतांत्रिक शासन नहीं है। अगला क्वेश्चन है, चुनौती किसे कहते हैं? तो चुनौती किसे कहते हैं? विभिन्न तरह की मुश्किलों को चुनौती कहते हैं। ऑप्शन बी है वो सही हो जाएगा। तो आज का वीडियो यहीं तक समाप्त होता है।